ये कहानी एक जंगल की है जहाँ पर एक नारियल का पेड़ था। वे नारियल का पेड़ मीनू चिड़िया का था और इसी नारियल के पेड़ के नीचे एक छोटा सा नीम का पेड़ भी था जिस पर कालू कौवे ने अपना घर बनाया हुआ था।
अरे वाह रानी, आज तो तुमने ये भोजन बहुत ही मेहनत से बनाया है और यकीनन ये भोजन बहुत ही ज्यादा स्वादिष्ट होगा। कालू जी, अब तारीफें ही करते रहेंगे या फिर मेरा बनाया हुआ भोजन भी खाएंगे?
कालू कौवा भोजन खाने ही जा रहा होता है कि मीनू चिड़िया के नारियल के पेड़ से एक बड़ा नारियल आकर कालू कौवे के घर की छत पर गिरता है और कालू कौवे की छत नारियल की वजह से टूट जाती है और वे नारियल आकर सीधा भोजन पे गिरता है, जिसके कारण सारा भोजन जमीन पर गिर जाता है।
हाय रे कालू जी, ये क्या हो गया? ये कौन सा भारी भरकम पत्थर यहाँ पर गिर गया? हमारे घर की छत तो टूट गई। रानी, ये कोई पत्थर नहीं बल्कि ये बड़ा सा नारियल है। ये देखो, ये रहा नारियल और इसने मेरे घर की छत भी तोड़ दी है। कालू जी, ऐसा कब तक चलता रहेगा? आए दिन मीनू चिड़िया के पेड़ के नारियल हमारे घर में गिरते ही रहते हैं। मैं अभी जाकर मीनू चिड़िया से बात करता हूँ कि ये नारियल गिरना कब बंद होंगे हमारे घर पर।
फिर कालू कौवा ये कहकर मीनू चिड़िया के पास चला जाता है।
मीनू चिड़िया, मीनू चिड़िया, मैं तुम्हारे नारियल के पेड़ से बहुत ज्यादा परेशान आ गया हूँ। आज तुम्हारा बड़ा सा नारियल मेरे घर की छत पर आकर गिर गया, जिसके कारण मेरे घर की छत टूट गई है और तो और मेरा सारा भोजन भी घोंसले में इधर उधर गिर गया था। कालू कौवे, इसमें मेरी क्या गलती है? मैं जानबूझकर नारियल तुम्हारे घर पर थोड़ी ना गिरा रही हूँ। बस मीनू चिड़िया, अगर ये नारियल दोबारा से मेरे घर पर आकर गिरे और मेरा कुछ भी नुकसान हुआ तो मैं तुम्हारे इस नारियल के पेड़ को काट डालूंगा। अरे भाई, ऐसे कैसे ये पेड़ काट दोगे तुम? ये पेड़ मुझे मेरी जायदाद में मिला है और इसी नारियल को बेचकर मैं अपना व्यापार करती हूँ। अगर तुम्हें इतना ही कोई मसला है तो तुम अपना घर किसी और पेड़ पर बना लो।
फिर कालू कौवा गुस्सा होकर वहां से चला जाता है। अगले दिन मीनू चिड़िया अपना नारियल पानी का ठेला लगाकर बैठी होती है और पक्षियों को नारियल पानी बेच रही होती है।
वाह भाई मीनू चिड़िया, मजा ही आ गया तुम्हारा नारियल पानी पीकर। तो मुझे एक और दे दो, मैं अपनी पत्नी को भी ले जाकर पिलाऊंगा। हाँ जरूर तोते, मैं अभी देती हूँ।
मीनू चिड़िया का नारियल पानी का व्यापार बहुत ज़्यादा ही अच्छा चल रहा था, परंतु दूसरी तरफ कालू कौवा और रानी कौवी बहुत ज़्यादा ही परेशान थे।
कालू जी, मीनू चिड़िया बिल्कुल ठीक कह रही है। अब वे खुद थोड़ी ना नारियल तोड़कर हमारे घर पर फेंक रही है, इसमें उसका क्या कसूर है। अब हमें अपना दूसरा घर बना लेना चाहिए। और अगर कल को हमें अंडे हुए और हमारे अंडे पर नारियल आकर गिर गया तो हमारा अंडा तो टूट जाएगा, हमारा कितना बड़ा नुकसान हो जाएगा कालू जी। नहीं नहीं रानी, हम कहीं पर भी नहीं जाएंगे, हम यहीं रहेंगे। मुझे नारियल के पेड़ का कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। अच्छा ठीक है कालू जी, अभी मैं जा रही हूँ तिनके जमा करने के लिए। हमें दोबारा से अपनी छत की मरम्मत जो करनी है। नहीं रानी, छत की मरम्मत करने की कोई जरूरत नहीं है। अगर दोबारा से नारियल हमारी छत पर गिर गया तो तुम्हारी मेहनत जाया जाएगी। ठीक है कालू जी, जैसे आपको ठीक लगे।
अगले दिन कालू कौवा और रानी कौवी बैठे बातें कर रहे होते हैं कि अचानक एक बड़ा सा नारियल आकर कालू कौवे के ऊपर गिर जाता है।
रानी, इतनी जोर से लगा मुझे, ये नारियल मेरे ऊपर गिर गया है, मेरा तो सर ही घूम गया। अब तो मैं इस नारियल के पेड़ को नहीं छोड़ूंगा, बस अब मैं नारियल के पेड़ को काट ही डालूंगा। हाँ कालू जी, नारियल के पेड़ को काट ही देना चाहिए। कल मीनू चिड़िया दूसरे जंगल अपने दोस्तों से मिलने के लिए जा रही है, बस आप कल ही उस नारियल के पेड़ को काट दीजिएगा।
अगली सुबह हो जाती है। मीनू चिड़िया अपने दोस्तों से मिलने के लिए दूसरे जंगल चली जाती है और पीछे से कालू कौवा मीनू चिड़िया की गैर मौजूदगी में कबूतर कारपेंटर को बुलाकर लाता है।
कारपेंटर जी, इस बड़े से नारियल के पेड़ को जड़ से काट डालें ताकि ये फिर से दोबारा ना बढ़ सके। परंतु कालू कौवे, ये नारियल का पेड़ तो मीनू चिड़िया का है ना? कारपेंटर जी, तुम्हें तो सिर्फ पैसों से मतलब होना चाहिए, ज्यादा सवाल मत करो, वरना मैं किसी और कारपेंटर को बुला कर ले आऊंगा।
फिर कबूतर कारपेंटर अपनी कुल्हाड़ी से वे बड़ा सा नारियल का पेड़ काटने लगता है। कुछ देर के बाद कबूतर कारपेंटर उस नारियल के पेड़ को काट डालता है।
चलो शुक्र है ये पेड़ कट गया, अब सुकून मिल गया है मुझे।
अगले दिन जब मीनू चिड़िया अपने जंगल में वापस आती है तो वे देखती है कि उसके नारियल के पेड़ के पास तो पक्षी जमा हुए होते हैं।
अरे ये मेरे नारियल के पेड़ के पास इतने सारे पक्षी क्यों जमा हैं? चलो चल के देखती हूँ।
फिर मीनू चिड़िया फौरन अपने पेड़ के पास जाती है।
ये क्या हो गया? मेरे नारियल के पेड़ को किसने काट दिया है? मीनू चिड़िया, मुझे माफ कर दो, ये पेड़ मैंने काटा है, परंतु ये पेड़ काटने को मुझे कालू कौवे ने कहा था। अब मैं कालू कौवे को नहीं छोड़ूंगी। बुलबुल बहन, आप जल्दी से कालू कौवे और रानी कौवी को बुलाकर लाएं।
फिर बुलबुल फौरन कालू कौवे और रानी कौवी को बुलाने के लिए चली जाती है।
हाँ भाई मीनू चिड़िया, कैसा रहा तुम्हारे दूसरे जंगल का सफर? कालू कौवे, अब इतने भी अनजान मत बनो। तुमने मेरा बरसों पुराना नारियल का पेड़ काट दिया है, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। वैसे भी पेड़ काटना तो बहुत ही बड़ा जुर्म है। अब मैं तुम्हें इसकी सजा मिट्ठू महाराज से जरूर दिलवाऊंगी। जाओ जाओ मीनू चिड़िया, जिसके पास जाना है चली जाओ, कोई मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। कालू कौवे, तुमने अपनी छोटी सी समस्या के चक्कर में मेरा सालों का व्यापार अब बंद करवा दिया है। मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी।
हाँ हाँ कालू कौवे, तुमने बहुत ही ज्यादा गलत किया है, तुम्हें तो मिट्ठू महाराज के पास ले जाना ही होगा।
नहीं नहीं, मिट्ठू महाराज के पास ले जाने की कोई जरूरत नहीं है। कालू जी ने कोई गुनाह थोड़ी ना किया है। नहीं रानी कौवी, मैं जा रही हूँ मिट्ठू महाराज के पास। कालू कौवे, अगर तुम मेरे साथ नहीं चले तो कोई बात नहीं, मिट्ठू महाराज के सैनिक आकर तुम्हें पकड़ कर ले जाएंगे। नहीं मीनू चिड़िया, मैं किसी से नहीं डरता। चलो मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ।
फिर मीनू चिड़िया और कालू कौवा मिट्ठू महाराज के पास चले जाते हैं और मीनू चिड़िया कालू कौवे की शिकायत मिट्ठू महाराज से करती है।
कालू कौवे, ये तुमने बहुत ही ज्यादा गलत किया है मीनू चिड़िया के साथ। इसका बना बनाया कारोबार तुमने बर्बाद कर दिया है। अरे मिट्ठू महाराज, मुझे मीनू चिड़िया के कारोबार से कोई भी जलन नहीं है। बस आए दिन मीनू चिड़िया के नारियल के पेड़ से बड़े बड़े नारियल मेरे घर पर गिर जाते थे, जिस कारण मैंने मीनू चिड़िया का पेड़ काट दिया है। और तो और आपको पता है, एक बड़ा नारियल आकर मुझ पर भी गिर गया था। परंतु मिट्ठू महाराज, कालू कौवा अपना घर दूसरे पेड़ पर भी तो बना सकता था ना, इसमें जिद करने वाली कौन सी बात है। और तो और वे नारियल भी तो खुद ब खुद ही पेड़ से गिर रहे थे, इसमें मेरी क्या गलती थी मिट्ठू महाराज?
कालू कौवे, इसमें मीनू चिड़िया की कोई भी गलती नहीं है। मीनू चिड़िया एकदम ठीक कह रही है। और वैसे भी ये उसूल मैंने बनाया था कि जंगल का कोई भी पक्षी जंगल के पेड़ों को नहीं काटेगा, ये बहुत बड़ा जुर्म होगा। और मैंने ये भी कहा था कि जो कोई भी पक्षी पेड़ काटेगा उसको 5 साल की सजा मिलेगी।
ये बात सुनकर तो कालू कौवा बहुत ज़्यादा ही डर जाता है और कहता है,
मिट्ठू महाराज, मुझे माफ कर दें, मैं आइंदा से पेड़ नहीं काटूंगा, मुझे माफ कर दें मिट्ठू महाराज।
परंतु मिट्ठू महाराज कालू कौवे को माफ नहीं करते और उल्लू सैनिक कालू कौवे को पकड़कर ले जाता है। दोस्तों, आप सभी से यही गुजारिश है कि अगर पेड़ लगा नहीं सकते तो उन्हें काटिए भी मत, क्योंकि पेड़ काटने से हमारा अपना ही नुकसान होता है। अगर आप सबको ये कहानी अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय देना ना भूलें। दूर किसी जंगल में एक कालू कौवा और इसकी पत्नी रानी कौवी रहते थे। कालू कौवे को अपनी पत्नी रानी कौवी से बहुत ही ज़्यादा डर लगता था। कालू कौवा जैसे मानो अपनी पत्नी का गुलाम ही था। और तो और कालू कौवा रानी कौवी के सारे काम करता था और भोजन भी कालू कौवा खुद ही ढूंढने जाता था।
कबूतर भाई, आपको पता है कालू कौवा तो अपनी पत्नी रानी कौवी का गुलाम ही बन गया है। रानी कौवी तो कालू कौवे को मारती भी है जब कालू कौवा ठीक से काम नहीं करता। बेचारे कालू कौवे की किस्मत ही खराब है जो कालू कौवे को इतनी जालिम पत्नी मिली है। कालू कौवा तो बहुत परेशान है। कल जब मैं कालू कौवे के घोंसले के पास से गुजर रहा था तो मैंने देखा कि कालू कौवा अपनी पत्नी रानी कौवी से बहुत ज्यादा मार खा रहा था। रानी कौवी बहुत जालिम है, वे कालू कौवे को बहुत ज्यादा ही मारती है। हाय रे कबूतर, तुम ठीक कह रहे हो, बेचारा कालू कौवा कितनी जालिम पत्नी से शादी कर बैठा है। बुलबुल बहन, मैं तो रानी कौवी से बात भी नहीं करता हूँ, कहीं रानी कौवी कालू कौवे की तरह हमें भी ना मारे, इसीलिए मैं तो रानी कौवी से दूर दूर ही रहता हूँ। अरे कालू जी, क्या तुम्हारे हाथों में जान नहीं है? इतनी ज्यादा गर्मी हो रही है और तुम इतने हल्के पंखा चल रहे हो, जरा तेज चलो ताकि हवा तो तेज आए। रानी, मैं भी तो तुम्हारी तरह एक पक्षी हूँ ना, तुम्हें पंखा झल झल के मेरे तो परों में दर्द हो गया है। क्या कहा तुमने कि तुम्हारे परों में दर्द हो गया है? अभी मैं सब पक्षियों के सामने ले जाके तुम्हें बेलन से मारूंगी, जब ठीक होगे तुम। अरे रे रानी, तुम गुस्सा क्यों होती हो? मैं तो बस ऐसे ही कह रहा था।
अगले दिन मीनू चिड़िया कालू कौवे के घोंसले में आती है और मीनू चिड़िया रानी कौवी से कहती है,
रानी कौवी, मुझे तुमसे एक बहुत जरूरी बात करनी है। अब तो ये बात जंगल के सारे पक्षियों को पता चल गई है कि तुम कालू कौवे के साथ बिल्कुल भी अच्छा व्यवहार नहीं करती हो, और तो तुम कभी-कभी कालू कौवे को बहुत बुरी तरह से मारती भी हो। ये तो गलत बात है ना रानी कौवी, भला कोई पत्नी अपने पति को मारती भी है?
हाँ रानी, मीनू चिड़िया बिल्कुल ठीक कह रही है। तुमने तो मुझे अपना नौकर ही समझ लिया है। तुम बहुत ज्यादा मुझे मारते भी हो और कोई काम भी नहीं करती हो। भोजन भी मैं ही ढूंढ के लाता हूँ और तुम्हें जब गर्मी लगती है तो तुम्हें पंखा भी मैं ही झलता हूँ। कालू जी, अभी जितना ज्यादा बोलोगे बाद में तुम्हें उससे ज्यादा डंडे पड़ेंगे, इसीलिए सोच समझ के बोलना तुम। और हाँ मीनू चिड़िया, तुम्हें मुझे ये बताने की कोई जरूरत नहीं है कि मैं अपने पति की इज्जत नहीं करती और कालू जी को बहुत मारती हूँ। तुम यहाँ से चली जाओ, वरना कालू जी के साथ साथ मैं तुम्हें भी बहुत बुरा मारूंगी। ठीक है रानी कौवी, मैं चलती हूँ, लेकिन मेरी बात याद रखना कि तुम कालू कौवे के साथ ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं कर रही हो। एक ना एक दिन तुम्हें इसकी सजा जरूर मिलेगी। हाँ हाँ ठीक है ठीक है, देख लूंगी मैं। चलो अब यहाँ से निकलो और दोबारा कभी मेरे घोंसले में आना भी मत।
फिर मीनू चिड़िया वहां से चली जाती है।
और तुम कालू जी, तुम तो बहुत ज्यादा बड़े बन रहे थे, मीनू चिड़िया के सामने मेरी बुराइयां कर रहे थे। तुम्हें तो मैं अब बताती हूँ।
फिर रानी कौवी पास ही पड़ी एक डंडी उठाती है और कालू कौवे को मारने लगती है।
अरे रे रानी, मुझे मत मारो, मैं आगे से कभी भी कुछ नहीं बोलूंगा। मुझे छोड़ दो, मुझे मत मारो। इस बार छोड़ रही हूँ तुम्हें, लेकिन आज के बाद कभी भी किसी भी पक्षी के सामने मेरी बुराई की तो इससे ज्यादा बुरा मारूंगी मैं तुम्हें।
कालू कौवा तो बहुत ही ज्यादा डर जाता है और वे चुप हो जाता है। अगले दिन कालू कौवा भोजन ढूंढता ढूंढता बहुत ही ज्यादा थक जाता है कि वे थक हार के एक पेड़ पर आकर बैठ जाता है कि वहीं पर तोता भी आ जाता है।
कालू कौवे, तुम तो रानी कौवी से बहुत ज़्यादा डरते हो और कालू कौवे, रानी कौवी तो तुम्हें बहुत मारती भी हैं, तुमसे अपना सारा काम भी करवाती हैं। मुझसे तुम्हारी ये हालत देखी नहीं जाती है। इस समस्या का मेरे पास एक बहुत ही अच्छा उपाय है।
वो क्या उपाय है तोते, जल्दी बताओ।
कालू कौवे, मेरा एक दोस्त था, इसकी पत्नी भी रानी कौवी की तरह इसे बहुत मारती थी और इसे अपना नौकर बनाकर रखती थी। फिर मेरे दोस्त ने अपनी पत्नी से तंग आकर एक सुंदर सी तोती से शादी कर ली और अपनी पुरानी पत्नी को छोड़ दिया। मैं तो कहता हूँ तुम भी दूसरी शादी कर लो, फिर तुम्हारी जिंदगी में भी सुख आ जाएगा और तुम रानी कौवी को छोड़ देना।
अरे वाह तोते भाई, क्या उपाय दिया है तुमने। मैं दूसरी शादी करने के लिए तैयार हूँ ताकि मुझे मेरी जुल्मी पत्नी से छुटकारा मिल जाए। लेकिन मुझ जैसे बुढ़े कौवे से शादी कौन करेगी? वे कौन कौवी होगी? मेरी एक दोस्त सोनी कौवी है। सोनी कौवी बहुत सुंदर है। मुझे यकीन है कि सोनी कौवी तुमसे शादी जरूर कर लेगी। चलो कालू कौवे, मैं अभी चलता हूँ। कल सुबह मैं सोनी कौवी को यहीं पर लेकर आऊंगा। तुम मुझे कल सुबह इसी पेड़ पर मिलना।
यह कहकर वे तोता वहां से चला जाता है।
क्या हुआ कालू जी, तुम इतने ज्यादा खुश क्यों लग रहे हो? बताओ मुझे। नहीं नहीं रानी, कोई ऐसी बात नहीं है जिसके कारण मैं खुश हूँ। तुम मुझे खुश कब रहने देती हो? हर समय मैं तुम्हारी वजह से उदास ही रहता हूँ। लगता है तुम्हें दोबारा से मार खाने का दिल चाह रहा है। मैं तुम्हें अभी बताती हूँ। नहीं नहीं रानी, मुझे क्षमा कर दो, मैं दोबारा ऐसा कभी नहीं बोलूँगा। तुम तो बहुत अच्छी पत्नी हो।
अगले दिन तोता सोनी कौवी को लेकर कालू कौवे के पास आ जाता है। कालू कौवा सोनी कौवी को देखकर बहुत ज़्यादा खुश होता है।
कालू जी, मुझे तोते भाई ने आपके बारे में सब कुछ बताया। मैं आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। आप मुझे बहुत पसंद हैं। क्या? ये तो मैं पहली बार सुन रहा हूँ कि मुझ जैसे काले कौवे को भी कोई पसंद करता है। सोनी कौवी जी, आप बहुत अच्छी हैं। मैं आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। कालू जी, आपकी पत्नी बहुत जुल्मी है, लेकिन देखिएगा जब आप मुझसे शादी कर लेंगे तो मैं आपसे एक भी काम नहीं कराऊंगी, आप आराम से रहेंगे। देखा कालू कौवे, मैंने तुमसे कहा था ना कि सोनी कौवी कितनी अच्छी है और वे तुमसे शादी करने के लिए तैयार हो जाएगी। हाँ हाँ तोते, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया।
ये सब बातें चल रही होती हैं कि वहाँ पर जंगल के सारे पक्षी भी आ जाते हैं।
अरे भाई तोते, क्या तुमने सभी पक्षियों को भी यहाँ पर बुलाया था? हाँ हाँ कालू कौवे, मैंने ही सभी पक्षियों को यहाँ पर बुलाया है। मैं चाहता हूँ कि सभी पक्षियों को पता हो कि तुम दूसरी शादी कर रहे हो। अरे कालू कौवे, तुमने दूसरी शादी करने का फैसला बहुत अच्छा किया है। मैं बहुत ज्यादा ही खुश हूँ। हाँ कालू कौवे, रानी कौवी तो शायद कभी तुम्हारी इज्जत ना करे, लेकिन ये सोनी कौवी बहुत अच्छी है। ये तुम्हारी बहुत इज्जत करेगी और तुम्हारी बहुत सेवा भी करेगी।
अगले दिन शादी होती है। सारे पक्षी ही कालू कौवे की शादी की तैयारियां कर रहे होते हैं।
ये जंगल में किस पक्षी की शादी की तैयारी हो रही है? मीनू चिड़िया मुझे बताओ। अरे रानी कौवी, तुम्हें ये नहीं पता, तुम कालू कौवे पर इतना जुल्म करती हो, इसे मारती हो और इसे अपना नौकर बनाकर रखती हो। इसी कारण कालू कौवा तुमसे परेशान होकर दूसरी कौवी से शादी कर रहा है। ये सब पक्षी कालू कौवे की दूसरी शादी की तैयारियां कर रहे हैं। परंतु कालू जी ऐसा कैसे कर सकते हैं? कालू जी ने तो मुझसे पसंद की शादी की थी ना। रानी कौवी, कालू कौवा तो अभी भी तुम्हें बहुत पसंद करता है, लेकिन तुम कालू कौवे को इतना मारती हो और इसे इतना तंग करती हो कि कालू कौवा मजबूरन दूसरी शादी कर रहा है। चिड़िया, तुम कालू जी को रोक लो, वे दूसरी शादी नहीं कर सकते हैं। मैं तुमसे वादा करती हूँ, मैं कालू जी के साथ कभी भी बुरा नहीं करूँगी, हमेशा कालू जी की इज्जत करूँगी, उसे कभी नहीं मारूंगी। बस तुम एक बार जाके कालू जी को रोक लो।
दूसरी तरफ सारे पक्षी और कालू कौवा सोनी कौवी को लेने के लिए उसके पास आ जाते हैं।
सोनी कौवी, तुम बहुत ही सुंदर लग रही हो। आज मुझे मेरी जुल्मी पति से छुटकारा मिल जाएगा।
बस फिर क्या था, वहां पर मीनू चिड़िया रानी कौवी को लेकर आ जाती है।
कालू जी रुक जाओ, तुम ये दूसरी शादी मत करो। मैं तुमसे बहुत शर्मिंदा हूँ। मैं अब तुम्हारे साथ कभी भी गलत नहीं करूँगी, तुम्हें कभी नहीं मारूंगी, और तो और तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूँगी। रानी, तुम झूठ कह रही हो। मैं जानता हूँ कि तुम मुझे घोंसले में जाकर वैसे ही मारोगी और अपना नौकर बनाओगी। मैं तुमसे झूठ नहीं कह रही हूँ, तुम मुझे मत छोड़ो। मैं तुम्हें कभी भी नहीं मारूंगी और तुम्हारी बहुत इज्जत करूंगी। कालू कौवे, रानी कौवी सच कह रही है। इसे एहसास हो गया है कि इसने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है। मुझे यकीन है कि रानी कौवी अब कभी भी तुम्हारे साथ गलत नहीं करेगी। हाँ कालू कौवे, रानी कौवी को माफ कर दो और तुम दूसरी शादी ना करो।
अब रानी कौवी ठीक हो गई थी और उसने कालू कौवे से माफ़ी भी मांग ली थी।
मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि तुमको एहसास हो गया है तुमने मेरे साथ कितना गलत किया है, लेकिन मैंने तुम्हें माफ कर दिया है रानी, इसीलिए अब मैं दूसरी शादी नहीं करूँगा। अब सोनी कौवी, तुम्हें उदास होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरा भाई कुंवारा है, इसीलिए मैं तुम्हारी शादी अपने भाई बबलू कौवे से करा दूंगी।
अब सब कुछ ठीक हो जाता है। रानी कौवी को भी अपनी गलती का एहसास हो जाता है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि किसी भी पत्नी को अपने पति के साथ बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए।